नमस्कार दोस्तों इस वीडियो में हम लोग रिव्यू करेंगे 5 बैतरीन गार्मेंट स्टीमर्स के बारे में जिसे आप यूज करके अपने कप्रों से रिंकल्स को हटा सकते हो तो अगर आपको लेना है ऐसा ही एक गार्मेंट स्टीमर्स उस वीडियो को देखते रहे तो वीडियो को शुरू करने से पहले सब्सक्राइब कीजिए रिव्यूज देखो यूट्यूब चैनल को और दबाईए इस बेल आइकन को ताभी आपको मिल सके हमारे लेटेस्ट वी तो यह कुछ दिखने में ऐसा है और इसका जो प्राइस है करीब 3,900 रुपए में आपको मिल जाएगा इस वीडियो में आगे बढ़ने से पहले एक चीज़ बता देना चाहूंगा कि यहाँ पे जो भी प्राइस में मेंशन कर रहा हूँ हो सकता है बाद में जब आप इस व फिलिप्स का गार्मिन स्टीमर है पोटबल वाला इसका हम लोग करते हैं रेव्यू और पताते हैं आपको इसके बारे में तो यह जो फिलिप्स का गार्मिन स्टीमर है इसका पावर जो है 1200 वटका है और इसे आप बहुत ही इसली स्टीमिंग कर सकते हो और इसके अंदर पिधियाज होता है आइरन करने के लिए वह वाला एरियाज आप इससे स्टीमिंग कर सकते हो ये बहुत ही लाइट वेट है और इसमें आपको बहुत ही ओमपैक्ट सा डिजाइन भी देखने को मिल जाता है और इसे आप और ये प्रोड़क्ट इतना पॉर्टबल है इसे आप अहीपी लेके जा सकते हो और आसानी से यूज़ कर सकते हो ये जो steamer है ये 22 ग्राम पर मिनित का अंटिनियस steam जिनरेट करता है जो कि 99.99% बक्टेरिया को खतम कर देता है और इससे क्या होता है आप अपने garments को दुबारा यूज़ कर सकते हो एक बार यूज़ करने के बाद और इसके अंदर आपको 2.5 मीटर का लंबा extension कौट देखने को मिल जाता है जिसे कि आप इसे extend करके कहीपी लेके जा सकते हो और वहाँ पे इसे use कर सकते हो और इसके अंदर आपको 70 ml का detachable water tank भी देखने को मिल जाता है जिसे use करके आप पानी को store भी कर सकते हो इसके साथ आपको 2 साल का warranty भी मिल जाता है date of purchase से और ये जो set है इसमें आपको एक garment steamer एक brush एक glove और एक user manual दिया जाता है तो पुल मिला के बहुत ही अच्छा portable handle garment steamer है ये आप इसे ले सकते हो तो आगे बढ़ते हैं और दूसर नंबर पे भी बात करेंगे कि कौन सा वाला garment steamer है सबसे बढ़िया तो यहाँ पर जो आता है इनालसा का garment steamer handy steam जो की 600 watt का है तो इसका जो price है करीब 1200 रुपे में आपको मिल जाएगा तो इसका भी हम लोग करते हैं review और बताते हैं आप हो इसके बारे में तो यह जो इनालसा का garment steamer है इसका जो wattage है 600 watt का है और यह बहुत ही efficiently wrinkles को remove करता है अपरो से यह बहुत ही handy steamer है और यह बहुत ही powerful 15 gram पर minute का steam generate करता है और बहुत ही जल्दी heat up भी हो जाता है अगर मैं बात करूँ इसके अंदर आपको एक detachable fabric brush मिल जाता है जिसे आप use करके जो मोटे कपड़े है उसके उपर steaming कर सकते हो और जो steaming का penetration है वो भी बहुत ही अच्छा होता है इसमें और आपको एक बहुत ही smoother finish मिल जाता है इसका जो nozzle है वो भी काफी बरा है तो इससे क्या होता है steaming का जो process है वो बहुत ही जल्दी हो जाता है यह जो garment steamer है इसके अंदर आपको dry boiling protection भी मिल जाता है और overheat का protection भी मिल जाता है तो यहाँ पर क्या होता है जब भी water tank में पानी नहीं रहता है तो automatically यह heating element को switch off कर देता है या फिर अगर पानी खतम हो जाता है तब भी heating element को बंद कर देता है और overheating से आपको यह बचाता है इसमें आप vertical steaming भी कर सकते हो और जितने भी hanging fabrics होता है जो आपके hangers में आप फांके रखते हो उसमें भी आप इसे use कर सकते हो और इसमें भी आपको दो साल का warranty मिल जाता है इस portable garment steamer पे तो यह था दूसरा वाला जो सबसे बढ़िया garment steamer है आगे बढ़ते हैं और तीसरे नंबर पे भी जान लेंगे कि कौन सा है सबसे बढ़िया garment steamer तो यहाँ पे जो आता है विस्टेक का डाइडिक्ट 1000 वर्ट पोर्टबल हैंटल garment steamer यह कुछ दिखने में ऐसा है और इसका जो प्राइजे करी तीन हजार रुपए में आपको मल जाएगा तो इसका भी हम लोग करते हैं रिव्यू और बताते हैं आपको इसके बारे में तो यह जो garment steamer है यह बहुत ही आसानी से आपके cloth से wrinkles और crease को remove करता है इसे आप soft toys, curtains, bed sheets, pillows, cushions, blazer में भी यूज़ कर सकते हो एक साथ अगर आप इसे refill करते हो तो आप 5 से 7 अपरों को एक साथ इसके उपर आप यूज़ कर सकते हो और यह जो garment steamer है यह 1000 watt पर काम करता है और इसका जो steam output आपको मिलता है 21 gram पर merit का मिल जाता है इसका जो detachable water tank है उसका capacity में बहुत ही अच्छा है 270 ml का आपको मिल जाता है एक additional brush भी आपको दिया जाता है जिसे आप कोई भी तरह की बाल या lint fabric से हटा सकते हो यहाँ पर अगर मैं बात करूँ इसको आप horizontal angle में यूज कर सकते हो और especially जो जो areas में आप जब iron करते हो तब आपका ironing करना मुश्किल होता है वहाँ पर जो wrinkles होता है especially जो cup rope owners है वहाँ पर भी आप easily इस garment steamer को इस्तेमाल कर सकते हो इसका जो handle है काफी comfortable है और आपको एक बहुती secure grip भी देता है जो कि आपको accident से भी बजाता है अगर आप इसे ठीक से use नहीं किये तो और इसमें आपको एक continuous steam lock switch भी मिल जाता है जो कि आपका हाथ को बहुती relief देता है क्योंकि अगर आप ये continuous steam lock switch को on रखते हो तो ये automatic लंबे समय तक continuous steaming करता रहेगा तो ये था तीसरा वाला जो product तो आगे बढ़ते हैं और चौता वाला जो सबसे बड़िया garment steamer है उसके बारे में बात करते हैं तो यहाँ पे जो पता है फिलिप्स का 1600 वट का garment steamer है ये कुछ दिखने में ऐसा है और इसका जो prizes सारे 8000 रोपे में आपको मिल जाएगा तो इस इसमें आपको बहुती powerful continuous steam blow मिल जाता है उसके nozzles के बड़त से जो कि आपको wrinkles और grease को remove करने में मदद करता है उच्छी strokes में यहाँ पे अगर मैं बात करता हूँ तो इसमें आपको एक integrated adjustable pole भी मिल जाता है जहाँ पे आप अपने अप्रों को hang कर सकते हो जब आप steamer को इस्ते करना हो जाता है तो आप इसे fold करके भी रख सकते हो इसके साथ आपको एक बहुत ही बड़ा touchable transparent water tank भी मिल जाता है जो की up to 30 minutes of steaming इसे प्रदान कर सकता है और इसको refill करना भी बहुत ही आसान है क्योंकि इसमें जो filling हो ले बहुत ही बड़ा है एक glove भी आपको दिया जाता है कि आपका हाथ protected रहे steaming करने के time में और यह steamer बहुत ही safe है और आप इसे कोई भी तरह की fabric और delicate fabric जिसे silk में भी यूज़ कर सकते हो तो आगे बड़ते है और पांचपा और आखरी वाला जो सबसे बड़िया garment steamer है उसके बारे में बात करते है तो यह जो आता है Russell Hobbs का professional garment steamer य आपको मल जाएगा तो आगे बढ़ते हैं और इसका भी करते है review और बताते है इसके बारे में तो यह जो Russell Hobbs का garment steamer है इसका भी steam output है काफी powerful है और यह आपके जो कपरों को बहुत ही fresh रखता है और जितने भी wrinkles है वो clear out कर देता है इसके नीचे आपको बहुती अच्छे stability वा आप इसे steaming कर रहे हो तो इसमें आपको एक adjustable limbic extension cord भी मिल जाता है जिसे की आप use करके आपके कपरों तक पहुत सकते हो अपके steamer को लेके और इसके अंदर एक cloth suspension hanger भी आपको देखने को मिल जाता है जिसे आप अपने कपरे को पांग सकते हो और इस garment steamer का सबसे अच्छा जो खोवी है इसमें आप steam amount को भी adjust कर सकते हो आपके requirement के हिसाब से और एक auto shut off feature भी दिया गया है जो कि आपके garment को secure रखता है अगर आप गलती से steamer को फुला भी छोड़ देते हो या फिर आप उसे रख के कही चले जाते हो तो भी ये auto shut off हो जाता है ये जो garment steamer है इसमें आपको double insulated hose भी मिल जाता है जो की steam के temperature को maintain करता है और surface heat को भी properly control कर देता है ये जो steamer है इसमें आपको 1.6 लीटर का water tank मिल जाता है जो की काफी बड़ा है और इसे आप बहुत ही बड़े जो प्रे होते हैं उसे एक ही बार में आप steaming कर सकते हो आपको बार बार refilling करने की भी जरूर नहीं परता है तो ये था सबसे बढ़िया 5 garment steamers जो की आप भी use कर सकते हो इन सबी की best price buy link मैंने नीचे description box में देके रखा है वहाँ पे जाके आप इनको check out कर सकते हो और अपना मन पसंदित garment steamer को चुन सकते हो तो आशा करता हूँ ये वीडियो आपको अच्छा लगा होगा अगर आपको कोई भी डाउट है इस वीडियो से लेटर तो नीचे comment जरूर करना हम लोग इस वीडियो को ये ही पे करते हैं खतम तो दोस्तों आशा करता हूँ आपको हमारे वीडियो अच्छा लगा होगा तो वीडियो को like, comment और share जरूर करना और हमारे चैनल को subscribe करना मत ब झाल